हलो फ्रेंस, आज हम बात करेंगे महाभारत के कुछ उन किरदारों के बारे में, जिनके बारे में की लोगों को बहुत कम जानकारी है. जैसा कि आप जानते हैं महाभरत कहानी है अधर्म पर धर्म के विजय की एक कहानी है कारों और पांडों की लेकिन इस कहानी में उनके अलावा भी बहुत सारे किरदार थे इसमेंसे कई सारे करदार जिनने बहुत ही महत्वपून भूमिका निभाई इस कहानी में उनके बारे में लोगों ने पढ़ा है, सुना है या फिर देखा भी है लेकिन बहुत सारे करदार ऐसे थे जिनके बारे में लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं है तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश करेंगे कुछ ऐसे ही किरदारों के पारे में इस कड़ी में जो सबसे पहला नाम है वो है यूयोट्सू का यूयोट्सू जो थे वो एक कौरव थे वो धितराष्ट्र और सुगधा के पुत्र थे तो इस समय दोनों पक्षों को ये अफसर दिया गया था कि वो अगर चाहें तो अपना पक्ष बदल सकते हैं और इस दोरां यूद्सु ने ये डिसाइड किया था, निर्ने किया था कि वो पांड़ों की तरफ से लड़ाई लडएंगे और यूद्सु उन गिने चुने युद्धाओं में से एक थे जो कि महाबरत की लड़ाई के बाद भी जिवित रहे यूद्सु की तुलना जो है रामायन के विविशन से की जा सकती है जिन्होंने धर्म का साथ देते हुए अपने भाई के विरुद जाकर ये यूद्ध लड़ा था और कहते हैं कि महाबरत की लड़ाई में यूद्सु ने बहुत सारी ऐसे सिक्रट भेद पांड़ाओं को बताई थे कौरों के बारे में जिससे की उन्हें कौरों पर विजय मिली थी युट्स के बाद जो दूसरी ऐसी करदार है जिनके बारे में लोगों को बहुत कम पता है वो है विकर्ण विकर्ण जो थे 100 कौरों में से 1 थे कई लोगों वा कहना है कि ये जो थे वो 3rd कौरों ब्रदर्स में से थे हालनकि बाकी कहानियों में इन्हे 1 of the 100 ब्रदर्स बताया गया है विकर्ण के बारे में ये बताना बहुत जरूरी होगा कि जब दुरौपदी का चीरहरन हो रहा था तो शायद वो एक मात्र ऐसे कौरों थे जिसने इसके निंदा की थी उन्होंने बहुत argument भी किया था दुर्योधन के साथ कि ये चीरहरन क्यों नहीं होना चाहिए था और उनका एक इस दौरान जो उन्होंने बाते कही थी नमें से एक बात बहुत interesting है उन्होंने ये कहा था कि चुंकि दौरापदी पांचो पांडों की पत्नी है इसलिए सिर्फ और सिर्फ युधिस्टर उन्हें दाओं पर नहीं लगा सकते इस हिसाब से देखा जाए तो युधिस्टर को कोई अधिकार ही नहीं था कि वो अकेले ये निर्णे लें कि दौरापदी को द्वंद युध में वो दाओं पर लगाए और इस हिसाब से देखा जाए तो युधिस्टर ने किया था वो गलत था और उन्हें कोई हक ही नहीं हलांकि वो धर्म के साथ थे लेकिन वो किसी कारण से अपने भाई के भाई से अलग होकर नहीं जा पाए। कई मामलों में देखा जाए तो विकर्ण की तुल्ला हम रामायन में कुम्ब करन से कर सकते हैं, जिनने पता था कि उनका भाई जो है वो धर्म के साथ है, लेकिन अंत म उन्होंने अपने भाई का ही साथ दिया युद्ध के दौरान। चौदवे दिन युद्ध के महावारत की लडाई जो अठरा दिनों की लडाई थी उसमें चौदवे दिन विकर्ण की मृत्य हुई थी भीम के हाथों, और कहा जाता है कि भीम भी रो पड़े थे उनकी मौत पर क्योंकि भीम जानते थे कि विकर्ण उन गिने उचुने कौरों में से एक हैं, जो धर्म को समझते हैं और धर्म के साथ हैं, अलांकि उनकी कुछ विवस्ताएं थी जिसके चलते उन्होंने दुरियोधन के पक्ष में ये युद्ध लड़ा। अलांकि सत्यकी जो थे उपांडों की तरब से उन्होंने युद्ध लड़ा था, सत्यकी बहुत बड़े युद्धा माने जाते थे और ये अर्जुन के मित्र और सिष्य भी थे और इनकी भूमिका बहुत बड़ी थी महाभारत के लड़ाई में, इन्होंने कहते हैं कि अहिलावती, अब अहिलावती की कोई डायरिक्ट भूमिका नहीं थी महाभारत के लड़ाई में, ये पतनी थी घटूतकक्ष की, घटूतकक्ष आपकी जानकारी के लिए बता दू कि भीम और हिडंबा के पुत्र थे और उनकी पतनी थी अहिलावती, और हम इस वीडियो मे अहिलावती के बारे में इसलिए बात कर रहे हैं, क्योंकि अहिलावती के एक पुत्र से, जिसके बारे में हम बाद में आपको बताएंगे, और अहिलावती ने अपने पुत्र से युद्ध में जाने से पहले ये वचन लिया था, कि उनका पुत्र जो है, अहिलावती चुं लेकिन इसी वचन के चलते महाभारत के युद्ध के परणाम पर असर पढ़ सकता था. देखते हैं कि वो पाचवा किरदार कौन था और अहिलावती के वचन से क्या असर पढ़ सकता था महाभारत के युद्ध पर. पाचवा जो किरदार है वो है बारबरिक जो अहिलावती और खटोत कक्ष का पुत्र था यानि कि भीम का पौत्र था. बारबरिक कहते हैं कि बहुत बड़े युद्धा थे और उनके पास तीन विशेस वान हुआ करते थे. उन तीनों वानों से वो पहले वान से अपने टार् को नश्ट कर देते थे. कहते हैं कि भगवान कृष्ण युद्ध से पहले जब सभी युद्धाओं से मिल रहे थे और उनकी राय पूछ रहे थे कि आपके हिसाब से युद्ध कितने दिन चलेगा तो अरजुन ने कहा था 20 दिन, द्रोनाचारी जी ने कहा था 25 दिन. है वो एक ब्राह्मन के भेश में बारवरिक से मिलने पहुंचे, बारवरिक जो की युद्ध में हिस्सा लेने के लिए एक रुक्षेत्र की दरब जा रहे थे, तो रस्ते में जब भवान कृष्ण उनसे मिले तो उन्होंने एक ब्राह्मन का भेश धारा हुआ था और उन्ह बारवरिक ने कहा, आवस्य ब्राह्मन देओ, मैं ये कर सकता हूँ, और बारवरिक ने निसाना साधा अपनी आखे बंद की, उस समय कहते हैं कि भगवान श्रीकृष्ण ने चुपके से एक पीपल का पत्ता अपने पैर के नीचे रख लिया था, और बारवरिक ने जब अपने पैर के नीचे दबाया हुआ था, और इस तरह से भगवान कृष्ण जमझ गए कि ये युद्धा अगर कौरवों की तरफ चला गया, तो ये पांड़ों को नहीं छोड़ेगा, और भगवान कृष्ण अगर पांड़ों को नहीं छिपा भी दें, तो भी ये युद् के पास है, भगवान कृष्ण ने उस समय बारबरिक को समझाया कि सायद तुमने बीना सोचे समझे ये वच्ण अपनी माता को दिया है, क्योंकि तुम जिस भी तरह जाओगे, दूसरा पक्ष कमजोर पड़ जाएगा, और इस हिसाब से देखा जाए तो तुम पूरे जो युद्ध के अंत में बचोगे, और बारबरिक को समझ में आया कि जो वचन उन्हें पनी माता को दिया है, शायद वो बिना सोचे समझे दिया था, हलांकि उस समय फिर ब्रामन भेस में क्रश्ण जी ने बारबरिक से कहा कि वीर मैं तुम से कुछ दान मांगना चाहता क्या तुम मुझे वो दान दोगे, और बारबरिक ने उन्हें कहा कि मैं अवश्य अपना दान दूँगा, तो भगवान क्रश्ण ने उनसे उनका सर दान में मांग लिया था, और बारबरिक ने बीना देर किये, अगले इक्षान अपना सर उतार कर भगवान क्रश्ण को दि कुछ ऐसे कुछ अफ़ारत के के बारे में लोगों को बहुत कम जानकारी है अगर आपको यह वीडियो पसंद आयए तो प्लीस इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हम ऐसी मनोरणजग जानकारी आप तक आगे भी पहुंचाते रहेंगे टा कि इस झाल झाल